इस फेशियल के आगे आपका हज़ारों वाला फेशियल भी फेल हो जाएगा। ये जो मैंने क्यूब्स बनाई है ना, ये मिठाई नहीं है, इसे आपको खाना नहीं है, ये फेशियल क्यूब्स है और ये आपके चेहरे की रंगत को इतनी ज़्यादा निखार देगी, साथ ही साथ इसके इतने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट होंगे आपके चेहरे पर। मुझे तो इसे लगाने में इतना ज़्यादा मैं इंजॉय कर रही थी, आप वीडियो में देख ही पा रहे हैं कि इस जब मैंने यूज़ किया तो मैंने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। इसे बनाने के लिए आपको क्या करना है, एक कुकुम्बर लेना है। कुकुम्बर के जो आगे पीछे का छोर होता है उसे आपको काट कर फेंक देना है। उसके बाद आपको कुकुम्बर के छिलके यहाँ पर निकाल लेना है। कुकुम्बर के छिलके इस रेमेडी में हम यूज़ करेंगे। उसके अलावा कुकुम्बर के कुछ पीस हम लेंगे, खीरे के कुछ पीस लेंगे और खीरे के छिलके लेंगे और उसका आसपास का जो एरिया है वो काट कर हम फेंक देंगे। इसे मिक्सर जार में हम ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर जार में ग्राइंड करने के बाद हम इसमें डालेंगे कोकोनट ऑयल, जो कि विटामिन ई का खजाना होता है और स्किन वाइटनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अलावा दो विटामिन ई के कैप्सूल और ऐड कर देंगे हम, क्योंकि हम ये जो क्यूब्स बना रहे हैं इसे आप कम से कम एक हफ्ते के लिए बनाइए, आठ क्यूब्स तो एटलीस्ट आप बनाइए। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डालना है, जो कि रंगत निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। विटामिन ई आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसे हम ऐसे भी लगा सकते हैं, आइस क्यूब क्यों बना रहे हैं, लेकिन आप आइस क्यूब बनाकर रख लीजिए। आइस क्यूब के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। आइस क्यूब की हेल्प से जब आप लगाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन से एक्स्ट्रा ऑयल रिमूव हो जाएगा। अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम होगी तो आपके पिंपल्स भी चले जाएंगे। तो हमने इसे फ्रिज में जमा लिया। जमाने के बाद जब ये जमकर रेडी हो गई हो जाए तो आप कम से कम आठ दस पीस बनाकर एक बार में रख लीजिए। रोज़ एक पीस निकालिए, रोज़ एक पीस निकाल कर नहाने से पहले आपको पूरे फेस के ऊपर मालिश करनी है। आप देखेंगे कि ये जो फेशियल है आपके चेहरे पर ऐसा ग्लो लाएगा कि इसके आगे हज़ारों लाखों वाला फेशियल भी आपको फेल नज़र आएगा। लेकिन इसे आठ से दस दिन, आठ से दस दिन तक आपको लगातार यूज़ करना है। अगर आपकी शादी होने वाली है और आप चाहते हैं बड़ा खर्चा बचाना, आप नहीं चाहते कि आप कोई ऐसा खर्चा करें महंगा, पार्लर में जाके महंगा फेशियल करवाएं, और साथ ही साथ आप ये चाहते हैं कि आपके चेहरे पर अगर कोई झाइयाँ हो या फिर दाग धब्बे हो या फिर आपकी स्किन पर टैनिंग हो गई हो, आपकी स्किन बर्न हो गई हो, स्किन पर कालापन आ गया हो, दाग धब्बे हो गए हो, openpores की प्रॉब्लम हो गई हो, कुल मिलाकर सारी प्रॉब्लम का खजाना सिर्फ सिर्फ एक फेशियल में ही है। तो इस आइस क्यूब को आपको कम से कम दस मिनट तक पूरे फेस पर मालिश करनी है। ऐसा आपको एक हफ्ता लगातार करना है बेहतर रिजल्ट के लिए। अगर आपकी शादी होने वाली है या फिर आठ दिन बाद आप किसी शादी में जाने वाले हो और आप चाहते हो कि आपके चेहरे पर महंगे वाला फेशियल ग्लो दिखे, तो आप देख ही सकते हैं कि मेरे चेहरे पर कितना प्यारा ग्लो आया है। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, फॉलो ज़रूर कीजिएगा।